मौसम ने देश के कई हिस्सों में जहां चहरे पर मुस्कान खिलाई है वहीं पूर्वुत्र इसकी मार से कराह रहा है पिछले एक माह से बार से जूज रहे असम और अरुनाचल में लोग अस्थाई कैम्पों में रह रहे हैं असम में करीब 3 लाख से अधिक लोग प्रभावित हैं और अब तक 60 से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है लगातार हो रही बारिश से ब्रह्म पुत्र नदी में पानी बढ़ गया है जिससे कुछ दिनों संभलने के बाद रविवार को बार ने फिर विक्राल रूप ले लिया और नगाम डिब्रूगर समेत दरजन भरजिले पानी में डूब गए लोगों के घरों में घुटनों पानी भरा है एंडी आरेफ की टीमें उन्हें सुरक्षित स्थानों तक पहुँचा रही हैं वहीं गुजरात के सूरत में भी तूफान ने भारी तबाही मचाई बड़ चीनाप धाम में अलकनन्दा नदी का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है सुमवार दोफर नदी का जलस्तर खत्रे के निशान से उपर पहुँच गया है पुलीस प्रशासन ने तप्तकुंट खाली करा दिया है यहां से नदी का जलस्तर मात्र 6 फीट नीचे रह गया है अलकनन्दा नदी का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है सुमवार को अपरान बद्रीनात धाम में अलकनन्दा का जलस्तर तेजी से बढ़ने लगा देखते ही देखते पानी तप्तकुंट के पास बहने लगा शाम साड़े छे बजे तक तप्तकुंट से मात्र 6 फीट नीचे बह रही थी जबकि सामान्य दिनों में अलकनन्दा तत्पकुंट से करीब 15 फीट नीचे बहती है देश में जुलाई के महीने में सामान्य से अधिक बारिश होने की संभावना है अत्यधिक बारिश से पश्चमी हिमाले राजियों और मध्य भारत के नदी किनारे वाले भारत मौसम विज्ञान विभाग ने सोमवार को यह पूर्वानुमान व्यक्त किया साथ ही यह भी बताया कि जून के महीने में सामान्य से 11 फीस्दी कम बारिश हुई है आई एमडी के महानी देशक मृत्यूंजे महापात्र ने वर्चुल प्रेस कॉन्फरेंस में कहा कि प पूर्व उत्तर भारत के कई हिस्सों और उत्तर पश्चिम पूर्व और दक्षिन पूर्व प्रायद वीपिय भारत के कुछ हिस्सों को छोड़कर देश के अधिकांच हिंसों में सामान्य और सामान्य से अधिक पारिश होने की संभावना है आई एमडी प्रमुख ने कहा कि पश्चमी हिमाले राजियों में सामान्य से अधिक वर्षा के अनुमान का मतलब है कि हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और जम्मु कश्मीर के साथ ही पश्चमी हिमाले के तराई वाले इलाकों में अत्यधिक वर्षा होगी। ऐसा क्शेतर है जहां भारी बरस्ता के चलते बादल फटने की घटनाएं, भूस खलन और बाड का ज्यादा खत्रा होता है। इन राजियों से कई प्रमुख नदियां भी निकलती हैं। मध्य भारत में अधिक वर्षा से गोदावरी, महानदी और अन्यकई नदियों में बाड़ आने का खत्रा है। महाराष्ट्र तक मानसून सामान्य गती से आगे भी बढ़ा है। लेकिन उसके बाद उसकी गती धीमी पड़ गई। 1901 के बाद से जून सबसे गर्म रहा। 22.02 डिग्री सेल्सियस रहा, जो सामान्य से 1.96 डिग्री सेल्सियस अधिक है। वहीं औसत न्यूंतम तापमान 25.44 डिग्री सेल्सियस रहा, जो सामान्य से 0.35 डिग्री सेल्सियस अधिक है। झाल